Hello everyone, very good morning dear student. Student now take out your maths book. सारे बच्चे अपनी मैथ्स की बुक ओपन कर लेंगे। So let start chapter six. Chapter six में बेटा हम लोग क्या पढ़ रहे थे? Shapes पढ़ रहे थे। आज हम लोग पेज नंबर नाइन्टी फाइव सारे बच्चे ओपन करेंगे। ओपन पेज नंबर नाइन्टी फाइव बेटा। Let's have fun with straight and curved lines. बेटा इसमें आपको क्या करना है, ये जो आपकी कर्व लाइन दी गई है और स्ट्रेट लाइन, इसमें यहाँ पर देखो राइट है, I am artist, I am artist Archie, come and draw with me. मुझे क्या करना है बेटा, ड्रा करना है। यहाँ पर पॉइंट कैसे डॉट डॉट करके दिया गया बेटा, इसे आपको पेंसिल से क्या करना है, ड्रॉ करना है। मीन्स आपको अच्छे से इसे पेंसिल से पॉइंट को मिला देना है। ओके, ये काम सारे बच्चे कर लेंगे। ये आप स्केल की सहायता से करेंगे, अच्छे से करेंगे। ओके, स्केल से अच्छे से आप स्ट्रेट को स्ट्रेट, कर्व को कर्व पॉइंट मिलाएंगे। ओके, और क्या करना है बेटा आपको, जो आपको स्ट्रेट लाइन है वहाँ पर उस सर्कल में आपको यस राइट करना है, एंड जो कर्व है मीन्स जो ऐसे कर्व टाइप में बेटा बना है वहाँ पर आपको उस सर्कल में सी राइट करना है। ओके, सी फॉर कर्व्ड, यहाँ पर देखिए राइट है। और यस फॉर क्या होता है बेटा, स्ट्रेट। स्ट्रेट मीन्स होता है सीधा, कर्व मीन्स तिरछा। ओके, तो बेटा आपको ऐसे ही करना है। सारे बच्चे इसे स्केल की सहायता से क्या करेंगे, स्केल की हेल्प से इसे अच्छे से पॉइंट को ड्रॉ करेंगे। ओके, उसके बाद ये देखना है कि जो आपका स्ट्रेट है बेटा उस गोले में आपको यस राइट करना है, एंड जो कर्व में है उस गोले में आपको सी राइट करना है। जैसे यहाँ पर भी सी राइट करना है, ये भी आपका बेटा कर्व है, यहाँ पर भी आपको बेटा सी ही राइट करना है क्योंकि ये कर्व में है। ओके, और ये आपका बेटा स्ट्रेट है तो यहाँ पर यस राइट करेंगे। ओके, ये आपका बेटा, ये भी आपका बेटा क्या है, यहाँ पर देखो ये आपका क्या है, कर्व में है, तो यहाँ पर कर्व राइट करेंगे मीन्स सी, यहाँ पर भी कर्व में राइट करेंगे, सी ही राइट करेंगे, यहाँ पर भी इस कर्व में ही होगा, यहाँ पर भी कर, और ये पॉइंट को आप ऐसे मिला देंगे। ओके, सारे बच्चे कर लेंगे ये काम। होमवर्क में आपको बेटा कंप्लीट करना है, इसे अच्छे से करना है। Okay, thank you class, have a nice day.